Hello students, welcome to 3D journey. और आज हमारा blender beginner series का पार्ट फाइव और आज हम सिर्फ PBR materials के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। PBR material जिसका मतलब है Physics-Based Rendering Materials। अच्छा, तो ये जो PBR materials है ना, ये अब सब सॉफ्टवेयर में इस्तेमाल किया जाता है। ब्लेंडर के अंदर, माया के अंदर, यूनिटी के अंदर, अनरियल के अंदर, हर जगह अब PBR material इस्तेमाल किए जाते हैं। PBR material होता क्या है? नॉर्मल मटेरियल तो वही होता है जो हम किसी भी चीज़ को कलर वगैरह देते हैं, टेक्सचर वगैरह देते हैं। टेक्सचर का मतलब होता है जैसे ये ईंटों का टेक्सचर है, ईंटों की एक पूरी तस्वीर है एक तरह से, तो उसको तस्वीरों को हम थ्री डी की लैंग्वेज में टेक्सचर कह लेते हैं। सो नॉर्मल मटेरियल तो होता है हम किसी भी चीज़ को कलर दे दें तो हम कह सकते हैं हमने इसको मटेरियल दे दिया। लेकिन PBR material होता है Physics-Based Rendering Material, जिसका मतलब ये है कि जो रियल लाइफ में फिज़िक्स काम करती है, लाइट की फिज़िक्स। हम रियल लाइफ में जो भी चीज़ देखते हैं वो लाइट की वजह से देख पाते हैं। अगर लाइट नहीं होगी तो हम कुछ नहीं देख पाएंगे। तो हमें हर चीज़ का अलग-अलग रंग भी इस वजह से नज़र आता है कि कहाँ पर कितनी लाइट बाउंस हो रही है, कितनी उस ऑब्जेक्ट के अंदर जा रही है और वो हमारी आंखों के अंदर आके किस तरह से टकरा रही है। तो ये सब लाइट पे डिपेंड करता है और लाइट की फिज़िक्स पे, उस हिसाब से हमें चीज़ों के कलर नज़र आते हैं। तो, तो जो PBR materials हैं उसमें थ्री डी आर्टिस्ट ने, सॉरी प्रोग्रामर्स ने असल में तो कोशिश की है कि एक ऐसी मटेरियल क्रिएट की जाए जो ज़्यादातर रियल लाइफ लॉजिक्स पे काम करती हो। मैं समझाता हूँ कैसे। आज फिर से ये लास्ट प्रोजेक्ट से हम शुरू कर रहे हैं। सो, हमारी रियल लाइफ में हर चीज़ का एक रंग होता है। हमारा एक रंग है, आपके सामने जो कंप्यूटर पड़ा हुआ है उसका एक रंग है। सो, हर चीज़ का एक कलर होता है। सो एक्चुअली में ये जो प्रिंसिपल्ड बी एस डी एफ है ना, ये प्रॉपर एक PBR material का पूरा एक नोड है। मतलब ये पूरा नोड PBR material आप इसे कह सकते हो। इसमें वो सारी चीज़ें जो एक PBR material में होती हैं। और इसी तरह यूनिटी, अनरियल इंजन और बाकी सॉफ्टवेयर में भी आपको इस तरह की चीज़ मिल जाएगी। मे बी उसको थोड़ा सा उन लोगों ने प्रेजेंट थोड़ा डिफरेंट तरीके से किया हो, पर उसमें भी मिलते जुलते ऑप्शंस ज़रूर होंगे। मैं मे बी इसके बाद आपको अनरियल इंजन में एक तरह एक दफ़ा एग्जांपल के तौर पे दिखा भी दूं, पर may be okay. So base colour होता है। सब सरफेस पता क्या होता है, जब हमारी स्किन के अंदर लाइट जाती है तो कुछ हद तक आर पार हो जाती है, ख़ास तौर पे जब लाइट बिल्कुल हमारी स्किन के बहुत करीब हो। आप एक नॉर्मल टॉर्च लो, उसको अपनी उंगलियों के बिल्कुल ऊपर रखो और उंगलियों को अपनी दूसरी तरफ से देखोगे तो आपको उंगलियां बहुत ज़्यादा लाल नज़र आएंगी। उसकी वजह क्या है कि हमारी जो उंगलियों के अंदर है वो खून है, गोश्त है वगैरह वगैरह, और लाइट उसमें से पास हो पा रही है। अगर आप नॉर्मल एक बुक के एक तरफ लाइट रखो और दूसरी तरफ देखो तो आपको दूसरी तरफ कुछ ऐसा नज़र नहीं आएगा, पर जब आप अपने हाथ पे रखोगे ना तो रोशनी कुछ हद तक आर पार हो जाती है, जिसकी वजह से हमें वो एक चमकती हुई लाल उंगली हमारी नज़र आ रही होती है। तो वो चीज़ कंट्रोल करता है सब सरफेस इस मटेरियल के अंदर, ठीक है। उसके बाद मेटेलिक का कॉन्सेप्ट सेम ही है कि हमारी रियल लाइफ में जो चीज़ metal की होती हैं, जिसमें लोहा आता है, गोल्ड आता है, सिल्वर आता है, ब्रॉन्ज आता है और इस तरह की चीज़ें, तो जो चीज़ हमारी रियल लाइफ में मेटेलिक होती है उसमें जो रिफ्लेक्शन होती है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है। जो मेटेलिक होता है ना वो हमारी रियल लाइफ की पूरे इन्वायरमेंट को असल में रिफ्लेक्ट कर रहा होता है। अब आप कई दफ़ा देखो तो गोल्ड जो है ना वो जो है ना वो हंड्रेड परसेंट मेटेलिक नहीं है, उसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो आप अगर फॉर एग्जांपल मैं इधर एक गोल्ड का मटेरियल अभी के अभी बनाना चाह रहा हूँ, तो पहले मैं क्या सेट करूँगा, उसका कलर। उसके बाद मैं उसको बताऊँगा कि भाई आपको हंड्रेड परसेंट मेटेलिक होना है। यहाँ पे आपको मेटेलिक कर दिया मैंने वन, लेकिन बाज़ औक़ात आपने देखा होगा गोल्ड जो इस तरह की क्लियर रिफ्लेक्शंस दे रहा है, पर जो गोल्ड मैंने देखा है वो गोल्ड हल्का सा धुंधली रिफ्लेक्शंस देता है। मतलब वो रिफ्लेक्शंस तो दे रहा होता है आसपास की चीज़ों की, पर वो हल्की सी धुंधली होती है, ब्लर होती हैं। और आप जानते हो कि आपको ब्लर करने के लिए क्या करना है, रफनेस की वैल्यू को इंक्रीज़ करना है, ठीक है। सो अब ये हमारा एक प्रॉपर गोल्ड का मटेरियल बन गया, इसका मैं नाम रख देता हूँ गोल्ड। सो अब मैंने इस पर स्पेकुलर वगैरह कुछ नहीं दिया, तो मैंने क्या सोचा कि रियल लाइफ में गोल्ड किस तरह काम करता है, और मैं उसी तरह इसको यहाँ पर कंस्ट्रक्ट कर पाया। मैंने उसके अलावा और कोई सेटिंग इसको नहीं छेड़ी क्योंकि उसके और सेटिंग की मुझे ज़रूरत ही नहीं थी। अच्छा, स्पेकुलर जो है ना, मेटेलिक जो है ना आसपास के कलर्स को रिफ्लेक्ट करता है और स्पेकुलर आसपास की लाइट को रिफ्लेक्ट करता है। ओके, रफनेस जो है वो इन दोनों के अगेंस्ट जाता है। असल में जो चीज़ जितनी घिसी होती है, मतलब अगर मैं आपको, आप अपनी नई नई कोई भी चीज़ ख़रीद के लाओ, एग्जांपल मैं किस चीज़ की दूँ, फॉर एग्जांपल यार आप लोग भी कुछ बोल दो, मैं आसपास देख रहा हूँ, अगर मेरे कोई आसपास कोई चीज़ ऐसी है जिसकी मैं रिफ्लेक्शन एग्जांपल दे सकूँ। Let's say let's say let's say let's say आपके सामने आपकी पड़ी होगी एलसीडी। एलसीडी की जो बॉडी है, मतलब एक तो आपको स्क्रीन नज़र आ रही है ना, स्क्रीन नहीं पीछे वाली बॉडी जो आपकी शायद ब्लैक कलर, ज़्यादातर ब्लैक कलर की होती है, तो ब्लैक कलर की होगी। तो आप डे वन एक पिक्चर लेके उसकी रखो, फिर डे एक साल बाद उसकी दोबारा पिक्चर लो, तो आपको दिखेगा कि उसमें वो चमक नहीं रही। हर चीज़ थोड़ी सी रफ़ हो जाती है हमारी रियल लाइफ में, हर चीज़ रफ़ हो जाती है। उसकी वजह होती है कि आसपास उस पर धूल मिट्टी पड़ती है, हमारे हाथ बार बार लगने की वजह से वो घिस जाती है, धुंधली हो जाती है, रफ़ हो जाती है। तो वो रफनेस जो हमारी रियल लाइफ में होती है, वो रफनेस आप इसको कह सकते हो। तो जब आपने नया नया गोल्ड लिया <laughs> तो वो थोड़ा ऐसा था, ठीक है।
कुछ इस तरह का दिखता था। और जैसे जैसे आप उसको यूज़ करते गए यूँ यूँ होता गया। और अगर तो वो सिर्फ गोल्ड का रंग चढ़ा हुआ था तो अब तक तो गोल्ड का रंग फिर थोड़ी देर बाद उतरने लग जाता, तो वो, वो कलर बनाना थोड़ा अलग तरीका होगा, लेकिन वो भी बनाया जा सकता है सिर्फ इन्हीं को ही इस्तेमाल करके। अच्छा, अगली चीज़ की तरफ बढ़ते हैं। एन एनिसोट्रॉपिक, अगर इसको मैं आपको दिखा देता हूँ, एनिसोट्रॉपिक इमेजेस फ्राई पैन। अच्छा, ये देख रहे हो आपको फ्राई पैन के, अगर आप लोगों के घर इस तरह का फ्राई पैन है तो, तो आपको कुछ इस तरह की रिफ्लेक्शन नज़र आती है गोल चीज़ों पे। ऐसी रिफ्लेक्शन ज़्यादातर आपको गोल चीज़ों पे नज़र आती है। अ, ये चीज़ अगर इसको जो है ना मैं फिज़िकली ज़्यादा मुझे इसकी स्टडी नहीं है कि ये असल में इस तरह की रिफ्लेक्शन बनती क्यों है, लेकिन इस चीज़ को बनाने के लिए ये एनिसोट्रॉपिक इस्तेमाल होता है। ठीक है, शीन जो है ना कपड़े में ना एक हल्की सी एक्स्ट्रा वो जो है ना उसके धागे निकल होते हैं, छोटे छोटे धागे होते हैं, मतलब आ, कैसे समझाऊं, अगर आपके घर में कोई ऐसा कपड़ा है ना जो वूल का बना हुआ है, वूल का, वूल पता है जिसका हम स्वेटर बनाते हैं, आ, उसको, और वो छः महीने पुराना है, तो आप उस पर ज़्यादा ज़्यादा बेहतर तरीके से देख सकते हो। होता है वो हर कपड़े पर ही है, पर उस पर आप ज़्यादा बेहतर तरीके से देख सकते हो। तो वो छोटे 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 धागे ना बाहर की तरफ आपको महसूस भी होते हैं हाथ लगाने से, और छः महीने जब वो पुराना हो जाता है तो नज़र भी आने लग जाते हैं कि बाहर धागे निकल रहे हैं छोटे छोटे से। तो वूल पे आप उसको बहुत क्लियर देख पाओगे, लेकिन हर तरह के कपड़े के ऊपर बिल्कुल मतलब इतने छोटे कि एक नॉर्मल आंख देख नहीं सकती, धागे ऊपर की तरफ निकले हुए होते हैं और वो एक बहुत हल्की सी एक्स्ट्रा रिफ्लेक्शंस क्रिएट कर रहे होते हैं। रिफ्लेक्शन नहीं, कलर को ना थोड़ा सा लाइट कर देते हैं। मैं इधर वो ना थोड़ा सा बनाने की कोशिश करता हूँ, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि कैसा होता है। अच्छा, इसकी जो है ना अगेन लॉजिकली इसका ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं है जिस तरह से मैं बता रहा हूँ, बस मुझे इसका पता है कि इस्तेमाल कहाँ पर होता है। इसका कंसेप्ट मुझे यकीन है कि थोड़ा ज़्यादा फिज़िकल होगा, फिज़िकल से मतलब है कि फिज़िक्स से डिपेंडिंग होगा। मैं जानबूझ के इसको इधर ऐसे ऐसे कर रहा हूँ क्योंकि इस तरह के मॉडल पे मैं ज़्यादा बेहतर आपको दिखा पाऊँगा। ठीक है, मैं ज़रा ना आस पास के इन्वायरमेंट को फ़िलहाल ख़त्म कर रहा हूँ और इसको नया मटेरियल देते हैं और हल्का सा डार्क कलर देते हैं, इस पर शायद मैं बेहतर दिखा पाऊँ। अच्छा, इस वक्त इसकी स्पेकुलर रफनेस वैल्यू जो भी है ना मैं वही रहने दे रहा हूँ, जस्ट शीन बढ़ा रहा हूँ। आप देख रहे हो हल्की सी इस पर जो है ना वाइट कलर बढ़ गया, तो ये जो है ना, वो जो छोटा छोटा माइक्रो माइक्रो लेवल पे जो फैब्रिक बाहर को निकला होता है, धागे छोटे छोटे बाहर को निकले होते हैं, जो हमारी नॉर्मल आंख नहीं देख पाती, वो जो है ना एक एक्स्ट्रा वाइट सी ना शीन इसको कहते हैं एक्चुअली। तो मतलब थ्री जो इंग्लिश में कहते ही शीन है और उर्दू में तो मुझे पता भी नहीं क्या कहते हैं। तो ये एक एक्स्ट्रा सा जो ये वाइट सा कलर है, ये आपको महसूस होता है, जिससे आपको कपड़ा थोड़ा सा ज़्यादा सॉफ्ट लगता है। मतलब आप कोई भी दूसरी चीज़ देख लो, और जब आपके हाथ में कपड़ा होगा तो आप कपड़े में एक हल्की सी नरम नरम उसकी तासीर होती है। मैं अल्फाजों का चुनाव सही नहीं कर पा रहा, पर मुझे उम्मीद है कि आप लोग समझ पा रहे होगे। तो शीन एक्चुअली वो चीज़ को क्रिएट करने की कोशिश करती है, ठीक है। अच्छा, मैं इसको ऑफ कर रहा हूँ आपसे, बिना शीन के कुछ इस तरह दिखता है। अच्छा, क्लियर कोट। क्लियर कोट असल में एक ख़ास तरीका है जिस तरह से कारों को पेंट किया जाता है। उसके ऊपर दो लेयर्स डाली जाती हैं, पेंट की कह लो या उसके लिए ना ख़ास रिफ्लेक्शंस देने के लिए। सो आपने एक तो रिफ्लेक्शन आपकी है स्पेकुलर वाली है, ठीक है, ये जो आपको इस वक्त दिख रही है, जो ये जो लाइट को रिफ्लेक्ट कर रही है, मेटेलिक हमने नहीं दिया हुआ फिलहाल। अब मैं अब इसको क्लियर कोट को ऑन करता हूँ, ठीक है, हंड्रेड कर दिया। अब देखो उसके ऊपर एक, एक एक्स्ट्रा ये जो है ना साफ रिफ्लेक्शन नज़र आ रही है आपको। मैं अब दिखाऊं कि इस वक्त स्पेकुलर और क्लियर कोट दोनों काम कर रही है। अगर मैं स्पेकुलर ख़त्म करूँ तो आप देख सकते हो अभी बिल्कुल डार्क सा हो गया। स्पेकुलर ने इसको थोड़ा सा ब्राइट कर दिया था, वजह स्पेकुलर लाइट को रिफ्लेक्ट कर रही थी, लाइट को रिफ्लेक्ट करने की वजह से थोड़ा सा ब्राइट कलर दे रहा था। और अगर मैं क्लियर कोट की रफनेस को अलग से यहाँ से मैनेज कर सकता हूँ, ठीक है। सो ये जस्ट जहाँ तक मेरी नॉलेज है, और मेरी नॉलेज कहीं थोड़ी गलत भी हो सकती है क्लियर कोट के और शीन के बारे पर, मुझे इतना यकीन है कि इस्तेमाल इन जगहों पर होते हैं। शीन कपड़े बनाने, कपड़े का मटेरियल देने में इस्तेमाल होता है, क्लियर कोट स्पेशली वैसे कार का मटेरियल बनाने में काम आता है, पर मेरे ख्याल से जहाँ पर आप चाहो इसको इस्तेमाल कर सकते हो, जहाँ पर आपको डबल रिफ्लेक्शंस चाहिए हो, ठीक है। आखिरी चीज़ ट्रांसमिशन, और ये वो चीज़ है जिससे असल जो है ना ग्लास का मटेरियल बनता है। अगर मैं यहाँ पर ये बॉक्स वापसी लेकर आ रहा हूँ, इसको न्यू मटेरियल देते हैं, और अब मैं आपको दिखाता हूँ ट्रांसमिशन करता क्या है। ये ट्रांसमिशन की ये रफनेस तो है ही, पर ये रफनेस इस पर भी डिपेंड करती है, मतलब ये रफनेस भी इस ट्रांसमिशन पे काम करती है। अगर मैं इस रफनेस को कम करूँगा तो आप देखोगे प्रॉपर रिफ्लेक्शन आ रही है, पर एक चीज़ जो आप नहीं देख पा रहे हो गिलास के अंदर थोड़ा आर पार चीज़ें नज़र आती हैं। मैं यहाँ पे भी वर्ल्ड ओपेसिटी फिर से फुल कर रहा हूँ, और अगर मुझे रिफ्लेक्शन चाहिए तो मुझे कुछ ऑप्शंस यहाँ पर ऑन करने पड़ेंगे। ये, ये दोनों ऑप्शंस ऑन करने पड़ेंगे, उसके अलावा ये ऑप्शन ऑन करना पड़ेगा और ये ऑप्शन। अच्छा, इसके बाद वैसे इसको देनी शुरू कर देनी चाहिए थी। ज़रा चेक करते हैं क्यों नहीं रिफ्लेक्शन दे रहा। ये जो आई क्यू आर ऑप्शन है ना, ओके, अच्छा, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ हत्ता कि आई क्यू आर किस तरह काम करता है। ये थोड़ा सा आ, क्या कर कंफ्यूजिंग है। आई ओ आर है ना, मैं आई क्यू आर लिख रहा हूँ, आई ओ आर है। अच्छा, ये ये देखो यहाँ पे प्रिंसिपल बी एस डी एफ में शायद हम अच्छे से जान सकें। हाँ, मेरे को जो है ना पढ़ते साथ ही ना अल्फाज जो है ना मिल गया कि मैं किस अल्फाजों में आपको समझा सकता हूँ। देखो, एक गिलास जो है ना वो रिफ्लेक्शन देता क्यों है? क्योंकि उसके जो है ना लाइट की जो रेज़ हैं वो एक तरफ से उसके अंदर जाती है उस गिलास के अंदर, दूसरी तरफ से निकल जाती हैं, तो इसलिए वो बिल्कुल क्लियर रिफ्लेक्शन देता है। लेकिन कई दफ़ा क्या होता है, लाइट की रिफ्लेक्शन अंदर जाती है, वो थोड़ी सी यूँ हिलती है, मतलब फॉर एग्जांपल यहाँ से जाएगी और इस तरफ से निकलेगी, मतलब वो सीधी नहीं निकल रही, वो इधर से निकल रही है, और इधर से जा रही है वो इधर से निकल रही है, ठीक है। तो आई ओ आर उस वैल्यू को कंट्रोल करता है कि वो जो लाइट की रिफ्लेक्शन अंदर जाएंगी वो यहाँ से निकलेगी, यहाँ से निकलेगी, यहाँ से निकलेगी या सीधी निकलेगी। अब ये मुझे कंफर्म नहीं है कि मैं ज़ीरो करूँगा तो वो सीधी निकलेगी। I think it is like straight. अच्छा, फ़िलहाल ये रिफ्लेक्शन नहीं दे रहा, उसकी एक वजह है। फ़िलहाल हम ना ब्लेंडर का ना एक इंजन यूज़ करें जिसे ईवी इंजन कहते हैं। ईवी इंजन ना बहुत अच्छे से काम नहीं करता, तो हम इधर यूज़ करेंगे ये इंजन। इस वक्त ना बिल्कुल स्ट्रेट रिफ्लेक्शन, वो जो है ना लाइट जा रही है और निकल रही है, इसकी वजह से आपको कुछ दिख ही नहीं रहा। और वैसे भी आसपास का कलर भी जो है ना वो ग्रे है। अगर हम आसपास का कलर पहले तो चेंज करते हैं। ये जो मैं स्टेप्स कर रहा हूँ ये आपको फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट देख लो, फॉलो मत करो, बस देखो। अच्छा, फ़िलहाल मेरे ख्याल से स्ट्रेट नहीं जा रही, क्योंकि अगर स्ट्रेट जा रही होती तो मुझे प्रॉपर आर पार नज़र आ रहा होना चाहिए था। अगर मैं इसको बढ़ाऊँ थोड़ा, सो अब जो है ना ये कई हद तक आर पार जा पा रही। उप्स, मेरे पास इनकोडिंग ओवरलोडेड का ऑप्शन आ रहा है। अच्छा, अब ये मैं प्रॉपर गिलास का मटेरियल बना पा रहा हूँ। आप देख सकते हो कि वो पीछे एक पूर, पूरा घर है जो हमें इसके अंदर से भी दिख रहा है, ठीक है। तो अब ये काफ़ी हद तक स्ट्रेट जा रही है, जो लाइट की रेज मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ वो स्ट्रेट जा रही है, लेकिन आप बिल्कुल कॉर्नर्स पे देखो ना तो आपको अभी भी ना रिफ्लेक्शन में थोड़ी चेंजिंग नज़र आएगी, जिसका मतलब है कि दरमियान से तो स्ट्रेट जा रही है लेकिन कॉर्नर से अभी भी थोड़ी सी बेंड हो रही है लाइट की रेज।
अच्छा, जो ईवी है ना वो जो है ना बिल्कुल प्रॉपर रियल लाइफ की तरह काम नहीं करता, जो कि PBR material मैंने आपको अभी भी समझाया कि इन लोगों ने कोशिश की है, मतलब रियल लाइफ से एग्जैक्टली चीज़ बनाना मुमकिन नहीं है, वो सिर्फ खुदा ही बना सकता है, लेकिन ये आप कह सकते हो कोशिश है। तो साइकिल जो है वो ज़्यादा रियल लाइफ के ऊपर बनाया गया है, और ईवी जो है ना वो सिर्फ इसलिए बनाया गया कि बहुत तेज़ काम करता है ईवी। अभी आप देखो मैं थोड़ा सा हिलाता हूँ तो यहाँ पे प्रॉपर एक मक्खियाँ सी आती हैं, नॉइज़ आती है, तो वो ठीक होने में थोड़ा टाइम लगता है। ईवी में वो नॉइज़ आती ही नहीं है। ये देखो, वैसे ईवी में भी रिफ्लेक्शंस आनी चाहिए थी, मतलब ये प्रॉपर काम करना चाहिए था। I don't know ये क्यों नहीं काम कर रहा। ओके, सो मैंने PBR material पूरी कोशिश की है पूरा एक्सप्लेन करने की, एक एक लाइन इस तरह मैंने एक्सप्लेन की है रियल लाइफ से मैच करके, ताकि मैं आपको ये समझा। और जो है ना PBR materials, हर सॉफ्टवेयर आजकल PBR material इस्तेमाल कर रहा है, सो आपको ये नॉलेज होना ज़रूरी थी। और इसकी वजह से आपको अलग-अलग सॉफ्टवेयर में मटेरियल क्रिएट करने में ज़्यादा मुश्किल भी नहीं होगी, आपको पता होगा किस वैल्यू से क्या होता है। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और, और एक लास्ट बात कि PBR material जो है ना, इंसान की कोशिश है कि इस तरह का मटेरियल बनाया जाए जो रियल लाइफ के मटेरियल्स को रेप्लिकेट करे, उन जैसा दिखे। तो ब्लेंडर में अलग लोगों ने बनाया, अनरियल इंजन में अलग लोगों ने, माया में अलग लोगों ने, तो इसलिए हर सॉफ्टवेयर में ना PBR material में आपको थोड़ा थोड़ा डिफरेंस नज़र आएगा, लेकिन बहुत थोड़ा होगा क्योंकि हर बंदे की कोशिश सेम ही थी, लेकिन अलग-अलग लोगों ने बनाया तो उनकी अप्रोच अलग-अलग थी, तो इस वजह से आपको थोड़ा थोड़ा डिफरेंस नज़र आएगा, लेकिन मुश्किल नहीं होगी ज़्यादा उनको समझने में। तो अगर आपको PBR material समझ आ गया तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, नहीं आया तो भी करो, और आप लोग सपोर्ट करोगे तो मैं आप लोगों को प्रॉपर इसका नॉलेज दे सकूँ। और I don't think so कि इस वक्त पाकिस्तान इंडिया में कोई इन डेप्थ नॉलेज के साथ tutorial बना रहा है। मतलब मैं चाहता हूँ कि आपको प्रॉपर अंदर की नॉलेज भी पता हो कि चल क्या रहा है, ऐसा दिख क्यों रहा है, ऐसा हो क्यों रहा है। और जब आपको ये नॉलेज होगी तो आप ऑटोमेटिकली ज़्यादा खूबसूरत चीज़ें बना पाओगे 3D के अंदर। सो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको प्रॉपर लॉजिकल नॉलेज दूँ, प्रॉपर थ्योरेटिकल नॉलेज दूँ, आपको एक एक चीज़ पता हो, इन डीप पता हो कि किस तरह ये काम कर रही है। सो अगर आप चाहते हो कि मैं ये नॉलेज आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँ तो उसके लिए मुझे आपका सब्सक्राइब, लाइक, शेयर चाहिए और कमेंट तो चाहिए ही चाहिए। सो प्लीज़ कर दो यार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।